कितना बदल गया बिहार का वाइरल बॉय सोनू, इंग्लिश में बात करते दिखा, नया वीडियो देख मुस्कुरा देंगे आप बिहार के वाइरल बॉय सोनू को तो आप जानते ही होंगे हाँ हाँ वही बिहार का छोटा बच्चा, जो अपने अलहडा, बेबाक और बातु ने अंदाज के चलते रातो रात इंटरनेट पर चर्चित हो उठा था महस 11 साल का सोनू बिहार के मुख्या यानी मुख्यमंत्री नीतिश कुमार के सामने अपनी पीरा जाहिर कर चर्चा में आया था मगर उसके बात रखने के बेधड़क और अनूठे तरीके ने लोगों को काफी प्रभावित किया था इतने परिचे से तो अब फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम यूजर्स समझ ही गए होंगे की सोनू कौन है दरसल सोनू की बात इसलिए हो रही है क्योंकि वह अब फिर अचानक से सोशल मीडिया के समंदर पर अपनी बातुनी शैली वाली नाव के जरीय पैरता नजर आ रहा है नए वीडियो में सोनू अंग्रेजी भाशा में अपनी बात रखने की कोशिश करते हुए नजर आया साथ ही मासूम ने अपनी पढ़ाई से जुड़ी तमाम बाते भी लोगों के साथ शैर की अब इसको लेकर सोशल मीडिया यूजर अब मासूम की सराहना कर रहे हैं अब दोस्तों मैं बहुत आरी चीजों को मैं अब यह स्टडी किया हूँ जैसे साइन्स में आजाये बात में अब लगों कि मैंने मुझे पाले नी कता है सब्सक्राइब इस प्रेंड साइन इन शाइन सबी श्टडी अब दाइप आप अप अब यूनिवर्स को अब बात में झाले जा डज के अब लगों कि मैं लेख लिए ठीजेव झाले से तेड़ करेंड साइन्स सूब्स्टाइब लगों कि मैं यह जूटीप चैनल स्रेस्टेटीच्वेस वास्वा फ्रबरल्वार्व रस्टेट इस निए्स प्रेंजित प्रिया इंस प्र्ण्स this is wasanth 5 one classist book Hindi this is the nice dictionary so in this book every venue you are asked I am ad answer okay in the comment ask the question any question of 1 to 6 I am tilly answer लुक आपको मेरा इंगलिस वड़ गलब यह को टीज पर प्रैस्ट इस दीज अज वरा इंगलिस टीज और इंगले भीक, पर आपको आपको है कि अज घू सोने की मुझे इंगलिस नहीं का यहाँ आज कल सोनु कहां है वाइरल बॉय सोनु फिलहाल साथवी क्लास का छात्र है अपनी स्कूली पढ़ाई के साथ साथ ही वह राजस्थान के कोटा में आयाईटी की तयारी कर रहा है पिछले साल ही उसका एडमिशन फिमस कोचिंग संस्थान एलेन अकेडमी आलन अकेडमी में मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोनु के रहने, खाने, पहने तक की जिम्मेदारी भी कोचिंग संस्थान नहीं उठाई है सोनु का एक और वीडियो जानिये बिहार के सोनु को बिहार के नालन्दा जिले स्थित निमाकॉल गाँव के रहने वाले एक दुकानदार रनविजय यादव के बेटे सोनु कुमार ने 14 मई 2022 को कल्यान विगहा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने बधार शिक्षा व्यवस्था की पोल खोल कर रख दी थी दरसल, सी एम नीतीश कुमार ने अपनी दिवंगत पत्नी मंजु सिन्हा की सोलवी पुन्यतिती के मौके पर नालन्दा के कल्यान विगहा गाँव पहुँचे थे इस दोरान आयोजित एक जनसमवाद कार्यक्रम में एक ग्यारा साल का सोनु कुमार यादव भी पहुँच गया और बिना जेज़त के मुख्यमंत्री की आँखों में आँखे डाल कर कहने लगा सर सुनिये न प्रणाम हमको पढ़ने के लिए हिम्मत दीजिए गाजियन नहीं पढ़ाते हैं साथ ही मासूम ने अपने शराबी पिता की भी सूबे के मुख्या से शिकायत की थी सोनु ने बताया कि उसके पिता दही की दुकान से जो भी कमाते हैं उसे शराब पीने में लगा देते हैं इस पूरे मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर छा गया था और फिर तमाम लोग मासूम की मदद के लिए आगे आ गये थे